Chuhe Ke Kaan Lambe Kyun? तालाब के किनारे एक चूहा रहता था। वह अपने बाल बच्चों सहित प्राय बिल से बाहर आ जाता था। वहां बैठकर वह सफेद सफेद रुईसी बतख को देखता रहता था कि कितना अच्छा होता यदि मेरे बच्चे सफेद सफेद होते। एक दिन चूहे ने देखा कि बक बक करती अपने पंखों से पानी उछालती बतख चली आ रही है। वह पूछने लगा, बहन जी, आप तो बड़ी ही सुंदर हैं, मुझे भी बताइए कि मेरा रंग आपके जैसा कैसे हो सकता है। बतख यह सुनकर हंसी, शान से अपनी गर्दन उठाई और आगे बढ़ चली। चूहे को अधिक बुरा लगा, पर दूसरे दिन उससे रहा न गया। उसने बतख से फिर प्रश्न किया। बतख बोली, दोस्त, तुम रंग की परवाह क्यों करते हो? सफेद या काले रंग से क्या होता है? तुम सच बोलो, दूसरों की मदद करो, मीठी वाणी बोलो, विनम्र बनो, फिर तुम देखोगे कि सभी तुम्हें प्यार करते हैं। पर ये बातें चूहे के कुछ समझ में नहीं आई। उसने सोचा, बतख मुझको गोरे होने का उपाय बताना ही नहीं चाहती है, यह तो बड़ी घमंडी है। चूहा गाय के पास गया। सभी से उसने गोरे होने का उपाय पूछा। सभी उसकी बात पर हंसते और आगे बढ़ जाते। चूहा बड़ा ही निराश हुआ। अंत में एक दिन वह खरगोश के घर पर पहुंचा। तेजू खरगोश आराम से बैठा बैठा लाल लाल सेब कुतर रहा था। नमस्ते खरहा भाई, चूहा बोला। आओ आओ भाई, तुम्हारा स्वागत है। खरगोश ने चूहे के आगे सेब रखते हुए कहा। सेब बड़े मीठे थे। चूहे ने खूब जी भर कर खाए। फिर उसने खरगोश के सामने अपनी बात रखी। चूहे की बात सुनकर खरगोश मन ही मन हंसा। उसने सोचा कि चूहे को ऐसा उत्तर देना चाहिए कि आगे से फिर वह प्रश्न सबसे न पूछता फिरे। खरगोश ने तनिक अपनी मूछों को खुजाया, फिर बोला, अरे यह कौन सा कठिन काम है दोस्त, आज ही लो, तुम्हारा रंग रूप बिल्कुल मेरा जैसा हो जाएगा। खरगोश ने चूहे से कहा कि मेरे पीछे पीछे चलते आओ, मैं जैसा कहूँ वैसा करो। आगे आगे खरगोश चला, पीछे पीछे चूहा। दोनों श्यामा काकी की रसोई की नाली में से होकर अंदर घुसे। खरगोश ने रसोई घर में थोड़ा घूम फिर कर देखा कि एक कढ़ाई में थोड़ी चाशनी रखी थी। बस उसका काम बन गया। उसने चूहे को इशारा किया कि वह कढ़ाई में अच्छी तरह से लोट लगाए।
चूहे ने कढ़ाई में गिरकर वहां खूब उछल कूद की। अच्छी तरह शरीर पर चाशनी लपेटने के बाद बाहर निकला। फिर खरगोश उसे दूसरे कमरे में ले गया। वहां बहुत सारी रुई भरी थी। खरगोश ने चूहे को उसमें भी खूब लोटपोट होने को कहा। चूहे ने ऐसा ही किया। फिर खरगोश उस चूहे को लेकर अपने घर आया। वहां उसे शीशा दिखाया। चूहे ने जैसे ही अपना प्रतिबिंब देखा तो वह खुशी से उछल पड़ा। यह क्या, उसका सारा ही शरीर खरगोश जैसा सफेद सफेद और फूला फूला हो गया था। चूहे ने खरगोश को बहुत बहुत धन्यवाद दिया। फिर वह अपने घर वापस लौटा। रास्ते में चूहे को जो भी देखता, आंखें फाड़ कर देखता ही रह जाता। वह बड़ा विचित्र लग रहा था। जंगल के जानवरों ने ऐसा अजीब जीव कभी न देखा था। सबसे पहले उसको कौवे ने देखा। वह डरकर भागा। काव काव करके मैना, तोता, हंस, बतख, बंदर, रीछ, शेर सभी को यह बता आया कि उनके जंगल में एक विचित्र जीव आया है। वह सभी को नष्ट कर देगा। फिर क्या था, सभी जानवर, सभी पक्षी मिलकर निकले। जैसे ही चूहे को देखा तो उसे सब मारने को पिल पड़े। चूहा चू चू करके रोने लगा। मैं तो चूहा हूँ, मैं तो चूहा हूँ, ऐसा जोर जोर से पुकारने लग गया था। यह झूठ बोलता है, तोते ने जोर से कहा। नहीं भाई, यह ठीक ही कह रहा है। भीड़ को चीरते हुए खरगोश आगे आकर बोला, पर यह कैसे हो गया? कौवा पूछने लगा। खरगोश ने सारी कहानी सुनाई। तब सभी जानवर अपने घर वापस लौट गए। मूर्ख है यह, कहते हुए तोता मैना सभी उड़ चले। रह गया केवल खरगोश। आज चूहे को बड़ी ग्लानि हो रही थी। सभी ने उसका खूब ही मजाक बनाया था। दुख के कारण सिसक सिसक कर रो रहा था। खरगोश ने चूहे की पीठ पर हाथ फिराया, उसको सांत्वना दी, थोड़ा समझाया और उसके आंसू पोंछे। फिर तालाब के किनारे ले जाकर स्नान कराया। तब सारी चाशनी और रुई साफ हुई। खरगोश ने भी चूहे को बतख की भांति ही समझाया। वह कहने लगा, भाई, जो बुरी बात सोचता है वह बुरा होता है, जो बुरे काम करता है उसका बुरा ही होता है, जो अच्छे काम करता है उसे सभी प्यार करते हैं। फिर वह चाहे काला हो या गोरा, चाहे वह कुरूप हो या सुंदर, सभी चाम को नहीं काम को प्यार करते हैं। तन को साफ सुथरा रखो और अपने अंदर सुंदर गुण विकसित करो, यही सच्ची सुंदरता है। अब चूहा सोचने लगा कि काश मैं पहले ही उस बतख की बात मान लेता तो मेरी इतनी हंसाई नहीं होती। चूहे ने अपने कान पकड़े, उन्हें पकड़ पकड़ कर खूब खींचा और प्रतिज्ञा की कि आगे से अब ऐसी बेवकूफी कभी नहीं करेगा। तुमने देखा ही होगा कि आज भी चूहे के कान लंबे होते हैं।
अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, कमेंट और शेयर ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल RishiChintan को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। धन्यवाद।